जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction राजा में। दोस्तों भी हम बात करेंगे पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड के बीच में खेला जाएगा 6th T20 का मुकाबला। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। आप इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके सभी भाई को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लेने हैं। अब हम यहाँ पे अगर बात करेंगे विनिंग परसेंटेज को लेके, तो भाई साहब दिक्कतें क्या है दोनों टीम के लिए। दोनों टीम ने कहा है कि मैं एक्सपेरिमेंट यहाँ पे ज़रूर करूँगा, मैं अपने प्लेयर को ओवरलोड नहीं दूंगा। इसका मतलब यहाँ से शायद आपको most of the chance Rizwan आज खेलते ना नजर आए। उसके बाद बैक टू बैक पांच मैच खेलते हुए हारिस रऊफ को भी वह सब रेस्ट दिया जा सकता है। सामने मार्क वुड को जो है बैक टू बैक आप देखे होंगे, एक मैच खेलता है एक ड्रॉप होता है, फिर खेलता है फिर ड्रॉप होता है। उसके बाद ये लोग किसी को भी ड्रॉप कर सकते हैं, चाहे वो इंग्लैंड की टीम हो चाहे वो पाकिस्तान का टीम हो। तो देखने वाली बात होगी कि टॉस कौन सी टीम जीतती है और प्लेइंग इलेवन अपना कौन से खिलवाती है। ओवरऑल मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे इंग्लैंड की टीम फेवरेट होंगी, इसके विनिंग चांसेस आपको दिखेंगे फिफ्टी सेवन परसेंट के आसपास। बात करूं पाकिस्तान को लेके, इसके विनिंग चांसेस आपको दिखेगा 43% के आसपास। भले सीरीज में पाकिस्तान अभी तीन दो से आगे क्यों ना चल रहा हो। बात करेंगे प्लेइंग इलेवन को लेके, तो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे पाकिस्तान के तरफ से प्रोबेबल इलेवन जो होगा वो बाबर आजम हो आपको दिखेंगे, फिर रिजवान हारिस में से कोई एक दिख जाएंगे, फिर शान मसूद। ध्यान रखिएगा पिछले मैच में रिजवान बैटिंग करने के बाद कीपिंग करने नहीं गए थे। फिर आपको दिख जाएंगे हैदर अली, इफ्तिखार अहमद, आसिफ अली, मोहम्मद नवाज, शादाब खान, आमिर जमाल, हारिस रऊफ या फिर हसनैन में से कोई एक, मोहम्मद वसीम जूनियर। बात करेंगे इंग्लैंड की तरफ से, तो आपको दिख जाएंगे यहाँ पे Philip Salt, Alex Hales, David Malan, Ben Duckett, Harry Brook, ये लोग भी बैक टू बैक खेल रहे हैं दोस्तों। हैरी ब्रुक, बेन डकेट, इन सबको भी कभी भी रेस्ट दिया जा सकता है। उसके बाद Moeen Ali, Sam Curran, David Willey, Liam Dawson में से कोई एक, आदिल रशीद, ऑयल स्टोन और दोस्तों आपको दिख जाएंगे रिचर्ड ग्लीसन। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे players to watch batting section में, तो आपको दिखेंगे सबसे टॉप पे मोहम्मद रिजवान, नाम ही काफी है दोस्तों। दस मैच पाँच सौ तिरपन रन, सत्तर का बैटिंग एवरेज, एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकतीस का स्ट्राइक रेट। बाबर आजम दस मैच में दो सौ बावन रन, अट्ठाईस का बैटिंग एवरेज, एक सौ बत्तीस का स्ट्राइक रेट, जहां पे इनका I think एक सेंचुरी भी है, ध्यान रखिएगा। मोइन अली लास्ट के दस मैच टू सिक्सटी रन, फोर्टी थ्री का बैटिंग एवरेज, वन सेवेंटी टू का strike rate. David Malan last के नौ मैच टू ट्वेंटी वन रन, ट्वेंटी फोर का बैटिंग एवरेज, वन थर्टी वन का स्ट्राइक रेट। ध्यान रखिएगा मोइन अली आपको तभी गेंदबाजी करते नजर आएंगे जब सामने अच्छे खासे लेफ्टी बल्लेबाज होंगे। बात करेंगे प्लेयर्स टू वॉच बॉलिंग में, हारिस रऊफ ने लास्ट के दस मैच में सोलह विकेट लिए हुए, सात दशमलव आठ छः का इकोनॉमी है, साढ़े तेरह का स्ट्राइक रेट है। मोहम्मद नवाज लास्ट के दस मैच में दस विकेट लिए हुए हैं, इनका इकोनॉमी को लेकर बात कर ले छः दशमलव पाँच दो का है, स्ट्राइक रेट बीस के आसपास का है।
इंग्लैंड की तरफ से बात कर लेंगे, आठ टॉप प्ले, छः मैच आठ विकेट, सात दशमलव सात एक का इकोनॉमी, अठारह का स्ट्राइक रेट है। रिचर्ड ग्लीसन पाँच मैच आठ विकेट, लगभग इकोनॉमी पौने नौ का, बारह दशमलव सात पाँच का स्ट्राइक रेट है। स्ट्राइक रेट का मतलब दोस्तों यहाँ पे ये होता है कि इतने बॉल में जाके इनको विकेट मिल जाता है। कंप्लीट सीरीज का मैं बोलूँगा आप लोग एक बार स्कोर बोर्ड को विजिट कर लीजिएगा, उससे क्या हो जाएगा आपको मालूम चलेगा कि इस सीरीज में कौन कैसा प्रदर्शन किया है। बस हम लास्ट मैच को और चलेंगे और उसको लेकर हम बात करेंगे कि लास्ट मैच में क्या हुआ था, क्योंकि दोस्तों उससे पहले वाले जो मैच थे एक से लेकर चार टी ट्वेंटी वो खेला गया था कराची में और लास्ट मैच खेला गया था लाहौर में। कराची एक बैटिंग विकेट था, इसमें कोई दौरा नहीं कि एक मैच वहां पे फंसे भी थे, लेकिन लाहौर आपको दिखेगा कंप्लीट गेंदबाजी ट्रैक, यहाँ पे आप एक सौ पचास रन अगर कर लेते हो बोर्ड पे तो ठीक ठाक माना जाएगा। बात करेंगे यहाँ पे बल्लेबाजी में, पाकिस्तान पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे 145 रन, जहाँ पे रिजवान फिर से वही रिजवान 63, बाबर आजम 9, शान मसूद 7, हैदर अली 4, इफ्तिखार अहमद 15। ध्यान रखिएगा बैक टू बैक दो मैच में इन्होंने चार चार ओवर का स्पेल डाला है। आसिफ अली 5, नवाज 0, सदाब खान 7, आमिर जमाल 10, मोहम्मद वसीम 6, हारिस रऊफ यहाँ पे 8 किए थे। बात करें गेंदबाजी में, वोक्स ने डाले थे चार ओवर तीस रन एक विकेट, डेविड विली तीन ओवर तेईस रन दो विकेट, मार्क वुड चार ओवर बीस रन तीन विकेट। जब भी ये खेलते हैं विकेट टेकर गेंदबाज बन जाते हैं। सैम करन चार ओवर तेईस रन दो विकेट, आदिल रशीद चार ओवर इकतालीस run zero wicket. Death bowling को लेकर बात करें, Chris Woakes, David Willey, Sam Curran आपको दिख जाएंगे। कभी कभार तो मार्क वुड भी आ जाते हैं डेथ में गेंदबाजी करने के लिए। बात करेंगे बल्लेबाजी में, यहाँ से इंग्लैंड की टीम ढह गई थी और चेस नहीं कर पाई थी। फिलिप साल्ट तीन, एलेक्स हेल्स एक, डेविड मलान छत्तीस, बेन डकेट दस, हैरी ब्रुक चार, मोइन अली ने लास्ट में आके बेहतरीन नॉक फिफ्टी वन का खेला था। सैम करन सेवनटीन, क्रिस वोक्स दस और डेविड विली जीरो किए थे। गेंदबाजी में नवाज मस्त दो ओवर डाले थे, नौ रन एक विकेट, वसीम चार ओवर बत्तीस रन एक विकेट, हारिस रऊफ चार ओवर इकतालीस रन दो विकेट, उसके अलावा सदाब खान चार ओवर पच्चीस रन एक विकेट, इफ्तिखार अहमद चार ओवर सोलह रन एक विकेट, आमिर जमाल दो ओवर तेरह रन एक विकेट। इधर से डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर ले तो देखने वाली बात होगी कि प्लेइंग इलेवन क्या आता है। उसके बाद अगर मान लो ऐसा ही कुछ प्लेइंग इलेवन होगा तो हारिस रऊफ, वसीम और आपको कभी कभार आमिर जमाल दिख सकते हैं। लास्ट मैच में तो बीसवां ओवर डालने आए थे, मजबूरी भी हो गया था, लेकिन देखने वाली बात होगा फिर से टीम बैक करेगा कि नहीं, क्योंकि आमिर जमाल ने बीसवां ओवर में बेहतरीन गेंदबाजी गेंदबाजी किया हुआ था। मोइन अली को दोस्तों ऑफ स्टंप पे बैक टू बैक यॉर्कर डाल के बच रहा था ये। अब आइए दोस्तों हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन में। यहाँ पे क्या हम देखेंगे कि दोनों टीम के प्लेयर्स का देखेंगे लास्ट के चार से पांच टी ट्वेंटी मैच में किसने कितने Dream11 के पॉइंट्स दिए हुए हैं, वो भी ध्यान रखिए। मैं रिपीट कर रहा हूँ, टी ट्वेंटी मैच का हम देखेंगे, ठीक है। इससे आपको ये मालूम चल जाएगा कि कौन सा प्लेयर का रिसेंट फॉर्म कैसा है। सबसे पहले कंसिस्टेंस का बेताज बादशाह रिजवान पचासी, एक सौ तेरह, नौ, एक सौ उन्नीस और बिरानवे पॉइंट्स दिए। Haris Rauf sixty two, ninety nine, nine seventy और थर्टी थ्री पॉइंट्स दिए। Babar Azam fourteen, forty seven, thirteen, one fifty five, fifty points दिए हुए हैं। Moeen Ali eighty seven, forty eight, fourteen, eighty five, thirty three points दिए हैं। Ben Duckett twenty four, fifty six, ninety six, sixty four, thirty five points दिए हैं। Nawaz thirty three, hundred, forty one, thirty five, twelve points दिए हैं।
Mark Wood hundred eleven eighty five four और वन पॉइंट्स दिए हुए हैं। Harry Brook eight forty six hundred thirty three fifty और सिक्सटी वन पॉइंट्स दिए हैं। Sam Curran ninety four thirty seven fifteen thirty seven और फिफ्टीन पॉइंट्स दिए हैं। Shadab Khan fifty six forty eight eighty fifty four hundred fifty points दिए हैं। David Willey fifty four fifty minus two ten hundred thirteen points दिए हैं। डेविड मलान 58, 22, 30 और 9। इनको लेके बात करें, जब भी स्पिन ट्रैक आएगा भाई ये फंसेंगे जरूर, लेकिन वही फास्टर को बहुत बेखूबी बखूबी से खेल लेते हैं। अभी आपने द हंड्रेड में देखा भी होगा, 6 या दोस्तों 7 तो 50 लगा दिए थे इन्होंने। एलेक्स हेल्स को लेके बात कर लें, 5 10, उसके अलावा five eighteen thirty five seventy four, Adil Rashid ten nine sixty two zero sixty four. Spin track आपके लिए ठीक ठाक पिक बन जाएंगे। शान मसूद 20 38 92 4 12, स्पिन के बहुत तगड़े बल्लेबाज हैं। फिलिप साल्ट 21 14 30 41 28, बल्ला चलाएंगे जब तक चला तो रन बनेगा, नहीं तो दोस्तों इनके लिए दिक्कतें खड़ी है। Reece Topley 54 57 0 5 54, Mohammad Wasim 45 44 35 72 60 60। Iftikhar Ahmed अब आपके लिए अच्छे पिक बन जाएंगे, वो भी दोस्तों लाहौर वाले पिच पे तो और भी क्रूशियल पिक आपके लिए बन सकते हैं। 67 8 11 4 और 42 पॉइंट्स दिए हैं। Chris Woakes 40 66 11 23 74 points दिए हैं। जॉस द बॉस शायद ना खेलें। Hasnain 68 36 minus two twelve fifty six fifty six point दिए। Usman Qadir 12 50 2 70 32 points दिए। Khushdil Shah 6 44 9 6 points दिए। Asif Ali 10 21 2 2 24, Shahnawaz Dahani minus two seventy twenty three forty seven twenty four points दिए। Haider Ali 8 15 4 23 4, Aamir Jamal 42, L Dawson 84 6 9 12। Naseem Shah नहीं खेलेंगे, कोविड पॉजिटिव आ गए हैं। Luke Wood minus two ninety three, Will Jacks two sixty two, Richard Gleeson fourteen twenty three ninety three forty five hundred eleven. इसके अलावा अगर कोई प्लेयर खेलते हैं तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। बात करें इस पिच को लेके, गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में मुकाबला होगा। पिच भी अभी बैलेंस दिखेगा, एवरेज स्कोर 156 है, 150 के आसपास ही आपको दिखेगा यहाँ पे स्कोर। वेदर रिपोर्ट क्लियर स्काई रहने वाला है, टेम्परेचर ऑलमोस्ट 30 डिग्री के आसपास रहेगा। ये पिच यहाँ पे तो दिखाता है, वैसे पेसर्स को अच्छा मदद मिलता है, लेकिन मैं आपको गारंटी करता हूँ कि यहाँ पे स्पिन आपको अच्छे खासे विकेट लेते नजर आ सकता है। बात करेंगे यहाँ पे top players at this venue, तो सबसे पहले नाम आता है रिजवान का। पाकिस्तान में कोई भी मैच स्टेडियम उठा लो, रिजवान का नाम वहाँ पे आएगा ही। सत्तावन का बैटिंग एवरेज के आसपास है और 141 का स्ट्राइक रेट है। मोइन अली एक मैच इक्यावन रन, 137 का स्ट्राइक रेट। डेविड मलान एक मैच छत्तीस रन, 102 का स्ट्राइक रेट। बाबर आजम पाँच मैच पच्चीस के बैटिंग एवरेज से 133 का स्ट्राइक रेट भी है। सैम करन एक मैच सत्रह रन, डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट। इफ्तिखार अहमद चार मैच तेरह के बैटिंग एवरेज और बिरानवे दशमलव आठ पाँच का स्ट्राइक रेट। गेंदबाजी की बात करेंगे, मार्क वुड एक मैच में तीन विकेट लिए हुए हैं, पाँच का इकोनॉमी। सैम करन एक मैच दो विकेट और लगभग इनका इकोनॉमी जो है वो आप पौने छः का कह सकते हो। डेविड विली एक मैच दो विकेट, लगभग पौने आठ का इकोनॉमी। उस्मान कादिर चार मैच पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट लिए हुए हैं, सात दशमलव दो छः का इकोनॉमी है। हारिस रऊफ चार मैच पर मैच एक दशमलव तीन विकेट, ग्यारह का इकोनॉमी है। मोहम्मद नवाज चार मैच पर मैच एक विकेट लिए, पाँच दशमलव आठ तीन का इकोनॉमी है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करेंगे टी ट्वेंटी में लास्ट के पांच मैच में average first inning score Gaddafi stadium Lahore का 157 है और एवरेज टोटल स्कोर यहाँ पे 156 का है। Toss winners opt to bowl first 100% case. इसका मतलब दोस्तों लास्ट के पांच में से पांच मैच ऐसा हुआ है जहाँ पे दो जो टीम टॉस जीती है वो फट से गेंदबाजी चूज की है और जो टीम गेंदबाजी पहले की है वो पाँच में से दोस्तों तीन मैच भी लेके उड़ गई है। इसका मतलब टॉस जीतो और पहले गेंदबाजी करो, चेस करना थोड़ा सा यहाँ पे आसान माना जाता है। विकेट के पीछे हम बात करें उससे पहले मैं आप सभी का दोस्तों एक मिनट का टाइम लेना चाहूँगा। इस एक मिनट में आपको करने क्या है, सबसे पहले दोस्तों आपको वीडियो को लाइक कर लेने हैं। उसके बाद आप में से जो भी अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, वैसा आप क्यों कंजूसी करोगे, एक मिनट भी नहीं लगेगा, जाइए फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए अपने भाई के चैनल को। उसके बाद आप अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर दे सकते हो। सबसे लास्ट में अगर आपके आस पड़ोस कोई ऐसे दोस्त हैं जो फैंटेसी खेलते हैं उनसे जरूर आप ये वीडियो शेयर कर दीजिए या फिर दोस्तों टेलीग्राम का लिंक शेयर कर दीजिए। विकेट के पीछे बात करेंगे, अगर रिजवान खेलते हैं तो हमारे लिए मस्ट पिक प्लेयर होंगे, लेकिन चांसेस मुझे थोड़े से कम नजर आ रहे हैं, इस वजह से मैंने फिलहाल के लिए अपनी टीम में रिजवान को जगह नहीं दिया हुआ है। बात करेंगे फिलिप साल्ट को लेकर, ये यहाँ पे सबसे सेफ और सिक्योर पिक नजर आ रहे हैं। बल्लेबाजी में बाबर आजम, डेविड मलन, तीसरा मैं पिक अपना करूंगा शान मसूद को। देखने वाला बात होगा कि मैं बेन डकेट, हैरी ब्रुक और हेल्स में से किस एक को पिक करता हूं आफ्टर टॉस। बात करें ऑलराउंडर से, मोइन अली, सैम करन, सदाब खान और नवाज। नवाज के जगह पे शायद मैं इस मैच में इफ्तिखार अहमद को भी जगह दे दूं। इसके अलावा बात करें बॉलिंग में, तो मैंने यहाँ से ट्राई किया है अपने टीम में किसको भाई साहब, मेरा पहला पिक होगा यहाँ से अगर हारिस रऊफ खेलता है तो मैं उसको जरूर लेके जाऊंगा, फिलहाल तो मैंने जगह भी दी है। दूसरा क्रिस वोक्स, तीसरा अगर मार्क वुड खेलता है तो मैं मार्क वुड को लेके जाऊंगा, लेकिन चांसेस इसके मुझे थोड़े से कम लग रहे हैं, इस वजह से मैंने यहाँ पे फिलहाल डेविड विली को जगह दिया हुआ है। तो मैं अगर अपना फाइनल टीम को लेकर अभी बात करूँ तो मैंने विकेट के पीछे फिलिप साल्ट को लिया हुआ है, ध्यान रखिएगा रिजवान खेलेगा तो मेरे लिए मस्ट पिक हो जाएगा। उसके बाद बाबर आजम, शान मसूद, डेविड मलान को मैंने जगह दी है। ऑलराउंडर में मोइन अली, सैम करन, सदाब खान, नवाज को जगह दिया हुआ है। बॉलिंग में क्रिस वोक्स, डेविड विली और हारिस रऊफ को मैंने जगह दिया है। अगर रिजवान नहीं खेलेगा तो मेरे कैप्टन होंगे बाबर आजम। वीसी मैं उस कंडीशन में देके जाऊंगा अपनी टीम का सदाब खान को। आप लोग अपने अकॉर्डिंग कैप्टन वीसी का कॉल लेके चल सकते हो। फिलहाल मैंने इसको कैप्टन दिया हुआ है और वीसी मैंने दिया है सदाब खान को। बाकी दोस्तों अगर मेरे फाइनल टीम में कोई बदलाव होगा तो मैं आप लोग को टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।